Brought to you by Khatabook मान्ये मुख मंत्री, मान्ये मुख मंत्री सभी दलों के नेतागन, एप हम सभी संपून सदन के परती आभार वेक्त करता हूं अब मान्ये मुख मंत्री जी का, हम लोगों को संबोधित करेंगे मान्ये नव निर्वाचित अध्यक्ष महोदे मैं आपको अध्यक्ष पत्के निर्वाचन के लिए बढ़ाई देता हूं और सर्म के सभी मान्ये सदस्यों को विशेश तोर पर बढ़ाई देता हूं और अध्यक्ष की एक बहुती निस्पक्ष भूमिका होती है और आपको सत्तापक्ष, विपक्ष, सब की बातों को ध्यान पूरुवक सुनकर और जो भी नियम है उनके उस नियम के मुताविक कारियों का संचालन करना है आपका अनुभव है एक मानिय सदस्य के रूप में रहा है मंत्री भी रहे हैं तो हम सब लोगों को पूरी संभावना है कि एक विधान सभा के अध्यक्ष के रूप में आप अपनी भूमिका बहुती बहतरी नंग से निभाएंगे यही हम सब लोगों की पिक्षा है और मैं सभी मानिय सदस्य महोदे से यही आग्रह करूँगा कि सब लोग जो सदन की कारिजवाही के नियम है सब लोगों को उसका पालन करते हुए अपनी बात जरूर रखनी चाहिए सब लोगों को अपनी बात रखने का उनका अधिकार है और अध्यक्ष महोदे को नियमों के मुताविक सदन के संचालन का अधिकार है मुझे पूरा भरुसा है कि अब जो निर्वाचन हुआ नई विधान सभा गठित हुई है और उसके बाद आप अध्यक्सपत को आपने संभाल लिया है इसलिए मुझे पूरा भरुसा है कि पूरे कारेकाल में बहुत अच्छे धंग से इसका निस्पादन होगा सदन की कार्जवाही भी बहतरीन धंग से संचालित होगी मैं यही सब लोगों से अग्रह करूँगा और इनी सब्दों के साथ आपको पुना बढ़ाई देता हूँ और सभी मानियस दस्यों को मैं धन्यवार देता हूँ